दोस्तों टी टेन मुकाबले के बारे में बात करेंगे, लेकिन नाइट मुकाबले देखा जाए इंडिया हार गई, काफ़ी बुरा लगा। हम लोगों ने वन साइडेड विन जरूर किए, लेकिन इंडिया भी विन करता तो कितना मज़ा आता। मैंने वीडियो पे ही कहा था कि विराट कोहली इस बार फ्लोप जा सकता है और वो जीरो पे आउट हुए, उनके जगह मैंने सूर्या को लिया और इन्होंने तिरपन पॉइंट दिए। दूसरी बात, इस बार मुझे लगा, हर बार मैं कहता था रोहित पे रिस्क लो, लेकिन इस बार मुझे लगा रोहित बेहतर कर सकता है। हालांकि लोकेश राहुल दुर्भाग्य तरीका से एम्पायर के गलत आउट ही कह सकते हैं हम, उसकी वजह से आउट हो गए, ना तो ये भी बेहतर खेल सकते थे। दूसरी बात यहाँ पर है कि हम लोगों ने कुछ बेहतर ट्राई किया। मैं, मुझे यहाँ पर लगा था कि भुवनेश्वर को लूँ या फिर ए सिंह को लूँ, दोनों मुझे पसंद ज़्यादा नहीं आ रहे थे, लेकिन क्या करें। दूसरी बात, मैंने चहल के बारे में कहा था कि कैप्टन वाइस दे सकते हो। बिश्नोई के बारे में मैंने बहुत ज़्यादा कहा, बिश्नोई नहीं खेला, उनके जगह आर अश्विन खेला, आर अश्विन को मैंने पिक किया, लेकिन बिश्नोई खेलते तो ज़्यादा घातक साबित होते हैं। पता नहीं बिश्नोई के क्यों बैठाया, इंडिया हार गई, काफ़ी बुरा लगा। तो चलो कोई बात नहीं, अब चलिए टी टेन मुकाबले के ऊपर बात करते हैं। तो दोस्तों इस टी टेन मुकाबले ICCB VS LIE के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा, इस मुकाबले में इन्वेस्ट अभी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो दो मुकाबले में ये प्लेयर खेले, अलग मुकाबले में अलग प्लेयर खेले, यानी स्क्वाड काफ़ी बड़ा है। तो कौन सा प्लेयर इस मुकाबले में खेलेंगे, किस प्रकार टीम बनाना चाहिए, अभी अगर यदि देखा जाए तो सौ परसेंट नहीं हो सकता। अभी अगर यदि आप टीम बनाते हो तो हो सकता है वो प्लेयर ना खेले, कुछ बड़े प्लेयर नहीं खेले लास्ट मुकाबले में, हो सकता है इस बार खेले। तो वो लाइनअप के बाद मैं अपडेट करूंगा, इन्वेस्ट भी आपको किस प्रकार करना है सारा कुछ, अभी आपको कुछ नहीं करना, बस वीडियो को थोड़ा सा समझना है। इस मुकाबले को खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। वहाँ पर कोई भी न्यूज आता है, बैटिंग लाइनअप, इनके अलावा फाइनल टीम तो मैं वहीं पर देता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना जरूरी है। तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये जो है ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। यहीं पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा देखा जाए बहुत सारे फेक चैनल बने, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों दोनों टीमों के लास्ट के मुकाबले के स्कोर कार्ड देखा जाए तो ज़्यादा बेहतर नहीं होगा, फिर भी मैं ये मानना है, क्योंकि कुछ प्लेयर खेले कुछ नहीं खेले, आप देख सकते हो। तो वैसे आप भी फैन कोड में जाकर देख सकते हो सारा प्लेयर का, लेकिन मैं ड्रीम इलेवन पर सारे बेहतर प्लेयर के बारे में मैं एक एक करके जिक्र करूंगा तो वो ज़्यादा बेहतर हो सकता है। तो चलिए स्कोर कार्ड ना देखें, स्कोर कार्ड तो आप भी देख सकते हो। तो चलिए कॉम्बिनेशन पे ही बात करेंगे। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावा आपको कुछ भी जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो फ्री में टी शर्ट सारे लोग ले लो, टेलीग्राम चैनल पे वीडियो पिन किया हुआ है। विकेट कीपिंग सेक्शन में देखा जाए एस तेपी की बात की जाए और यहाँ पर एच सिंह का, दोनों काफ़ी घातक है।
और काफ़ी आक्रामक बल्लेबाजी करते हैं। अगर ये पावर प्ले का मात्र तीन ओवर ये दोनों खेल लेंगे तो काफ़ी बढ़िया ये साबित हो सकते हैं। हालांकि लास्ट के दो मुकाबले से फ्लॉप जरूर साबित गए हैं, लेकिन प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त है, तो मैं इन दोनों को पिक करूंगा क्योंकि काफ़ी आक्रामक है। अब यहाँ पर बल्लेबाजी सेक्शन में देखा जाए तो यहाँ पर you but और यहाँ पर हुसैन खेल की बात किया, दोनों काफ़ी बढ़िया हैं। ऑलराउंडर you but को हम मान सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर you but, यहाँ पर हुसैन खेल को पिक करेंगे। इनका गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया, करियर रिकॉर्ड भी देखो गेंदबाजी सबसे ज़्यादा बेहतर, लेकिन बल्लेबाजी भी कुछ हद तक ये कर रहे हैं तो काफ़ी बढ़िया है। जेड मुनावर बेहतर है, लेकिन वो बेहतर तब होंगे जब इनका लाइनअप आएगा, कौन सा गेंदबाज खेल रहा है, क्या ये फुल ओवर डालेंगे या बल्लेबाजी सेक्शन पे ऊपर आएंगे, तो वो बैटिंग लाइनअप जो मैं आधा घंटा पहले शेयर करूंगा वहाँ पर सिद्ध हो जाएगा। इनके अलावा ए सुंदरम की बात की, काफ़ी बढ़िया अटैकिंग प्लेयर है, लेकिन लास्ट के कुछ मुकाबले से ज़्यादा फ्लॉप चल रहे हैं, फिर भी इनके ऊपर आपको भरोसा करना चाहिए। अनिरुद्ध की बात की, एक बढ़िया गेंदबाज मान सकते हो, बल्लेबाजी मिलने पे बल्लेबाजी कर लेंगे, लेकिन बल्लेबाजी सेक्शन में आपको एक गेंदबाज मिला काफ़ी बढ़िया, इनके ऊपर भी आपको जाना चाहिए। जी बेरी की बात की जाए, काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, इनका करियर रिकॉर्ड देखोगे काफ़ी शानदार है, लेकिन उस तरह के ये प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं। इनका करियर रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, जिनसे कैप्टन वाइस ट्राई करना चाहिए, लेकिन बल्लेबाजी भी अटैकिंग नहीं कर पा रहे हैं, गेंदबाजी एक ओवर दो ओवर डालते विकेटें भी नहीं मिल रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में इब्राहिम खिल को तो आपको पिक करना है, कैप्टन वाइस के लिए भी सोचना है। इस कुमार खेलेंगे तो इनके ऊपर हम लोग थोड़ा सा बात कर सकते हैं। इस मजीद खेलेंगे तो कैप्टन वाइस के लिए ये भी बेस्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि गेंदबाजी के साथ साथ ओपन भी आते हैं। आरगोली को पिक किया हूँ, हालांकि लास्ट के दो मुकाबले नहीं खेले, नहीं खेलेंगे तो वो अलग की बात है, खेलेंगे तो कैप्टन वाइस ये भी काफ़ी शानदार हो जाएंगे। इनके अलावा एस डियोरे की बात की, एक बढ़िया गेंदबाज है, अपनी टीम के कैप्टन है, गेंदबाजी ज़्यादा बेहतर करते हैं, बल्लेबाजी मिलने पर कुछ हद तक बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन गेंदबाजी ही ज़्यादा बेहतर है। जी अली काफ़ी शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, तो गेंदबाजी सेक्शन में जी अली को पिक करना है। ये राजा की की बात की, अगर यदि ये खेलते हैं तो आंख बंद करके आपको पिक करना हो, क्योंकि इनका करियर रिकॉर्ड लास्ट सीजन का रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, जितने मुकाबले खेले उसमें भी इन्होंने गजब की गेंदबाजी की। इनके अलावा यहाँ पर सरकानी की बात की, इनको मैंने यहाँ पर पिक किया हूँ, तो इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, एक एवरेज प्लेयर है, करियर रिकॉर्ड भी देखोगे एक विकेट दो विकेट लगभग ले ही लेते हैं, तो इस वजह से इनको पिक करना चाहिए। हालांकि कोई बड़ा प्लेयर खेलेगा तो ड्रॉप भी कर सकता है। इस साफी को पिक किया हूँ, इनको भी मैं चाहूँगा तो ड्रॉप कर सकता हूँ, लेकिन लास्ट के मुकाबले के आधार पर मैं फिलहाल पिक किया क्योंकि ये खेले हैं। यहाँ पर ये राजा के खेलेंगे, इनके अलावा एन सिंह, तो इन सब के ऊपर विचार किया जा सकता है। इनके अलावे इस मंदापति की बात की जाए तो देखो इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, करियर रिकॉर्ड, लेकिन अभी लास्ट के कुछ मुकाबले नहीं खेले तो इस वजह से मैं पिक नहीं किया। तो ये हमारा टीम अब देख सकते हो, हुसैन खेल को अभी फिलहाल के लिए कैप्टन दे देते हैं, इनके अलावा इब्राहिम खेल को यहाँ पर वॉइस, लेकिन ये हमारा कैप्टन वॉइस और ये हमारा फाइनल टीम बिल्कुल नहीं होगा। लाइनअप के बाद मैं बैटिंग लाइनअप देखूंगा कौन किस नंबर पे आते हैं। दूसरी बात है कि कौन सा प्लेयर खेल रहे हैं, उनके आधार पे एक बेहतर टीम क्रिएट करूंगा तो मैं वहां पर दे दूंगा। फिलहाल के लिए अभी इन्वेस्ट आप लोगों को नहीं करना, इन्वेस्ट के लिए मैं लाइनअप के बाद और Teligram channel पे शेयर कर दूंगा, तो वहाँ पर आपको खेलना है। वैसे टी टेन हमेशा रिस्की होता है, इस पर थोड़ा सा समझदारी से खेलना चाहिए और जीएल ज़्यादा फोकस करोगे तो बेहतर होगा। एक टीम के जगह आप दस टीम से खेल लो, दो टीम से, पाँच टीम से, आपके बजट के अनुसार तो ज़्यादा बेहतर है। स्मॉल लीग के लिए अगर यदि मुझे लगेगा तो मैं आप लोगों को अपडेट जरूर करूँगा, क्योंकि फालतू में इन्वेस्ट करके फ़ायदा ना, बहुत सारे मुकाबले आएंगे और ड्रीम इलेवन पे देखा जाए अभी कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा हार्ड चल रहा है, तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए अपने बजट के अनुसार ही खेलो भाई।